नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी बात बताऊंगा जिसका आपके बारे में, आपको इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। पिछली वीडियो में मैंने आपसे डिस्कस किया था शिलाजीत के बारे में। मेरे को इस चीज़ के बारे में अच्छे से मालूम है कि आपको शिलाजीत के बारे में बहुत ज़्यादा नॉलेज होगा, क्योंकि शिलाजीत एक ऐसा मेडिसिन है जिसके बारे में अधिकतर लोग जानते हैं, और चाहे वो डॉक्टर हो, नॉन डॉक्टर हो, एक आम आदमी हो, मैक्सिमम लोग इसके फ़ायदे के बारे में जानते हैं। लेकिन आज मैं आपको इस चीज़ के बारे में बताऊंगा जो शायद ही कुछ लोगों को मालूम हो या फिर कुछ ही लोग इसके बारे में जानते हो, और वो ये है कि इसके सेवन में, यानी कि जब आप शिलाजीत लें तो किन चीज़ों का इस्तेमाल कभी भी नहीं करना चाहिए, यानी कभी भी उसके साथ वो चीज़ें नहीं खाना चाहिए। अगर आप इनमें से ऐसा कोई चीज़ खाते हैं तो आपको फ़ायदा फ़ायदा के बदले में काफ़ी ज़्यादा नुकसान होने वाला है और नुकसान हो सकता है और आपको काफ़ी हद तक बीमार कर सकता है। मैं उन सभी चीज़ों के बारे में बताऊंगा किन चीज़ों को आपको नहीं खाना है, ठीक है। इसके अलावा आप सारी चीज़ें खा सकते हैं। देखिए, किन चीज़ों को कभी नहीं खाना है। आपको बहुत सारी चीज़ें हैं, सभी का नाम नहीं बताया जा सकता, लेकिन कैटेगरी बताया जा सकता है कि किन चीज़ों को आपको कभी नहीं लेना है। जिस दिन आप शिलाजीत का इस्तेमाल करें या जब इस्तेमाल करें, उस समय कभी भी आपको उन सब चीज़ों को नहीं लेना है। पहला कैटेगरी है विदाही अन्नपान और दूसरा है कुल्थी। विदाही अन्नपान का मतलब होता है कि एक ऐसा अन्न, एक ऐसा खाने का एक ऐसा प्रोडक्ट जिससे दाह उत्पन्न होता हो शरीर में, यानी पेट के अंदर जाने के बाद जलन पैदा करता हो, एसिडिटी पैदा करता हो, गर्मी पैदा करता हो और काफ़ी देर से पचता हो। इस तरह के अन्न को कभी भी नहीं खाना चाहिए अगर आप शिलाजीत का सेवन कर रहे हैं तो। जैसे कि पूड़ी आपको कभी नहीं खाना चाहिए। अगर आप शिलाजीत का जब तक इस्तेमाल करें कभी भी ना खाएं, या जिस समय इस्तेमाल करें उस समय ना खाएं। आप छोले चावल जैसे लोग खाते हैं, छोले हैं वो विदाही पैदा होता है। उड़द की दाल है वो भी विदाही होता है। राजमा है, चने की दाल है, इन सब चीज़ों को ना खाएं। पकौड़े, तले भुने चीज़, चाउमीन, बर्गर, जो भी फास्ट फूड है जितनी भी होती है, बिस्किट वगैरह, इन सभी चीज़ों को अवॉइड करें। ये सारी विदाही होती है। यानी जो भी चीज़ किसी एक तेल के कांटेक्ट में आके बनता हो या तेल से बनता हो या जो देर से पचता हो, उन सभी चीज़ों को आपको अवॉइड करना चाहिए। यानी जिसमें तेल की मात्रा ज़्यादा लगती हो, मसाले की मात्रा ज़्यादा लगती हो और जिसमें जिसको पचने में काफ़ी समय लगता हो, जैसे राजमा है, उड़द की दाल है, चने की दाल है, छोले हैं, इन सबको पचने में काफ़ी समय लगता है और इन सबको बनाने में भी तेल का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होता है और मसाले का ज़्यादा इस्तेमाल होता है।
इसलिए विदाई हो जाता है। पूड़ी है, ये इनको कभी आपको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपको फ़ायदा करने के बजाय आपको काफ़ी ज़्यादा नुकसान कर दे, कर देगा और आपका थोड़ा सा भी फ़ायदा नहीं होगा। ये पकौड़े वगैरह, पापड़, पूरी, इन सब चीज़ों को कभी नहीं लेना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए, मतलब नहीं लेना चाहिए, नहीं तो आपको काफ़ी ज़्यादा नुकसान होगा ये। यानी विदाही अन्न की कैटेगरी आप खुद से डिफाइन कर सकते हैं। वैसा अन्न जिसके बनने में तीन चीज़ें का इस्तेमाल होना सबसे ज़्यादा होता हो। पहला चीज़ जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा तेल का इस्तेमाल ही होता है, जिसमें मसाले का इस्तेमाल होता है अधिक से अधिक, और जिसको पचने में काफ़ी ज़्यादा समय लगता हो, या जिसको अगर खाने के ऊपर अगर हम इसको डिफाइन करें तो जिसको खाने के बाद एसिडिटी होता हो, पेट में ऐसा लगता हो भारीपन महसूस कराता हो, और पेट में गर्मी पैदा करता हो, गरम गरम सा महसूस होता हो, जलन करता हो, इस तरह के खाना को आपको नहीं खाना चाहिए। दूसरा है कुल्थी। कुल्थी का प्रयोग आपको कभी नहीं करना चाहिए अगर आप शिलाजीत का इस्तेमाल कर रहे हैं तो, नहीं तो आपको काफ़ी ज़्यादा नुकसान होने वाला है या हो सकता है ये, ठीक है। तो ये बस दो तीन बातें थी जो आपको जानना बहुत ज़रूरी था अगर आप शिलाजीत का इस्तेमाल कर रहे हैं तो। विदाही अन्न, उन सब चीज़ को इस्तेमाल बिल्कुल ना करें और कुल्थी का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक अगले टॉपिक को लेके, और अगले, अगला टॉपिक किस चीज़ पे रहेगा वो आप देख लेना।